अगर हम ध्यान से देखें तो बहुत सारे ऑर्गेनाइज़र हमारे किचन में ही रहते हैं, जिनसे किचन को ऑर्गेनाइज़ कर सकते हैं, जिनके लिए हमें कोई भी पैसा देने की ज़रूरत नहीं है। तो चलिए देखते हैं ज़ीरो बजट के kitchen organiser. Hello friends, welcome back. कैसे हैं आप सब? मैं हूं मनीषा।
जो ब्रशेज़ है वो हम अपने किचन में यूज़ करते हैं, घर में यूज़ करते हैं क्लीन करने के लिए। तो इनको Organize करने के लिए जो है आप इस तरह के घर में, हर किसी के घर में हॉर्लिक्स या कॉम्प्लान के कोई भी ऐसा जो बॉक्स आते हैं लंबे वाले, उनका आप यूज़ कर सकते हो, क्योंकि ये थोड़ा सी स्पेस में जो है आपकी सारी ब्रशेज़ को अच्छे से होल्ड कर लेगा। और ये लाइट वेट है तो इसमें हमें लाइट वेट की चीज़ें ही Organize करनी पड़ेंगी, अदरवाइज़ ये लुढ़कता रहता है। तो इस चीज़ के लिए इस हॉर्लिक्स के जो बॉक्स है उसमें मैंने Organize करके रखी हुई अपनी सारी क्लीनिंग ब्रशेस। तो बहुत ही कम स्पेस में ये मेरी जो सारे ब्रशेज़ है वो अच्छे से Organize हो गई हैं। तो फ्रेंड्स, मेरे पास एक ये बॉक्स था जो कि अभी खाली हुआ है, जिसके अंदर कि मेरा हेयर मास्क था, ये मेरा खाली हो गया है। तो इसकी जो कैप है उसको हम यूटिलाइज़ कर सकते हैं अपने किचन में, जो हमारे किचन स्पंज होते हैं उसको रखने के लिए। और अगर आप चाहें तो इसके नीचे जो है हल्के से छेद भी कर सकते हैं ताकि पानी है वो नीचे निकल जाए। अदरवाइज़ आप इसके अंदर भी इनको आराम से यूज़ कर सकते हैं। पानी इकट्ठा होगा तो आप इनको जो है ड्रॉप कर सकते हैं। तो बहुत सारी कैप होती है जो कि हम उनकी बोतल तो यूज़ कर लेते हैं, लेकिन कैप जो है वो अनयूज़ रह जाती है, तो हम सोचते हैं उसे क्या करेंगे। तो इस तरह के जो आप अपने स्पंज वगैरह हैं उनको होल्ड करने के लिए इन कैप का जो है यूज़ कर सकते हैं। थर्ड जो मेरा ऑर्गेनाइज़र है वो है आपके पास कोई भी ऐसे जैसे ट्रे वगैरह जो होती है जो टूट जाती है, जैसे कि ये मेरी यहाँ से ब्रेक हो गई है, तो मैं इसको यूज़ कर सकती हूँ अपने सिंक एरिया को Organize करने के लिए। तो इसमें मैं जो है अपना आ, मेरा जो डिश लिक्विड है वो यूज़ कर सकती हूँ। इसके अंदर मैंने रख दिया है अपना स्पंज एंड ये जो मेरी ट्रे है इससे Organize हो जाएगा मेरा सिंक एरिया बहुत ही अच्छे से। और इसमें जब पानी एक्यूमुलेट होगा जैसे मैंने बताया तो मैं इसको उठा करके रख सकती हूँ, इसको निकाल दूँगी और वापस से इसको इसके अंदर रख दूँगी। तो ये बहुत ही अच्छा भी लगता है अगर आप इसको अपने सिंक एरिया में यूज़ करते हैं तो। तो ये है मेरा सिंक एरिया एंड यहाँ पे मैंने इसको रख दिया है। तो देखिए बहुत ही अच्छे से जो है ये मेरा Organize हो गया है। और जब इसको क्लीन करना है तो हम इसको ईजिली यहाँ से उठा सकते हैं और अपने जो बर्तन वगैरह हैं वो अच्छे से क्लीन करके एंड वापस से इसको रख सकते हैं। तो अगर ऐसी कोई चीज़ आपकी ब्रेक हो जाती है तो एक बार उसको फेंकने से पहले एक बार देख लें कि आप उसको कहाँ पे उस चीज़ को यूज़ कर सकते हैं। सेम इसी वे से हम आजकल जो है स्पैचुला होल्डर यूज़ करते हैं जो कि काफ़ी कॉस्टली आते हैं, देखने में जो अच्छे अच्छे होते हैं काफ़ी कॉस्टली होते हैं, लेकिन आप चाहते हैं जीरो बजट वाले को जो है स्पैचुला होल्डर, तो सेम इसी तरह से जैसे कि मेरी ट्रे टूट गई है तो मैं इसको चिपका करके और इसको ईजिली यूज़ कर सकती हूँ। और जब भी मैं खाना बनाऊँगी तो इसमें मैं आराम से तीन चार जो स्पून है अपनी जितनी भी यूज़ होती है वो आराम से इसके अंदर रख सकती हूँ। तो ज़रूरी नहीं है कि आपको पैसे ही जो है लगाने हैं उन चीज़ों पे, आपको आपके घर में जो चीज़ें हैं जो टूट गई हैं या ऐसी कोई चीज़ें हैं, आप उनको यूज़ कर सकते हैं। ये इसका एक दूसरा सोल्यूशन है, जैसे मेरे घर में ये प्लेट्स थी, ये काफ़ी पहले की प्लेट्स है, मैं मम्मी से लेकर के आई थी, इनको वो ऐसे ही रखी हुई थी, कोई यूज़ नहीं हो रहा था। तो आप इस टाइप की जो प्लेट से पहले यूज़ होती थी, अब नहीं होती तो आपके घर में ज़रूर कहीं ना कहीं मिल ही जाएँगी। तो, तो इन प्लेट्स को भी एज ए स्पैचुला होल्डर आप जो है यूज़ कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स जैसे मैंने बताया इसके अंदर मेरा हेयर हेयर मास्क था, तो उसकी कैप को मैंने यूज़ किया है स्पंज रखने के लिए। लेकिन इस बॉक्स को मुझे काफ़ी अच्छा लग रहा था क्योंकि इसकी जो डेप्थ है ना वो काफ़ी अच्छी खासी है और देखने में बड़ा क्यूट सा लग रहा है कि आ, मतलब ये राउंड शेप में मुझे काफ़ी अच्छा लगा। तो इस तरह के बॉक्सेस को भी आप बहुत मल्टीपल यूज़ इनका आप कर सकते हैं। जैसे कि मैं इसको किचन में यूज़ कर रही हूँ
गार्लिक को स्टोर करने के लिए।
रहते हैं तो ज़रूरी नहीं कि आपको बास्केट ही यूज़ करनी है। आप इस तरह के जो बॉक्सेज होते हैं जो भी आपके खाली होते हैं किसी क्रीम का या हेयर मास्क वगैरह का, ऐसे मिल ही जाते हैं हर किसी के घर में। तो आप इनको ईजिली यूज़ कर सकते हैं अपने गार्लिक को स्टोर करने के लिए या फिर अपनी जो आपकी गार्लिक या फिर जो जिंजर है उसको स्टोर करने के लिए यूज़ कर सकते हो। आप इसमें अच्छी खासी इसमें कम से कम आठ से दस जो आपके लेमन है वो भी इसके अंदर आ जाएंगे। तो आप उनको भी स्टोर करने के लिए इस तरह का जो ऑर्गेनाइजर है ना वो यूज़ कर सकते हैं। ये देखने में बहुत अच्छे लगते हैं। अगर आपके पास टाइम है तो आप इस रैपर को उतार करके उसको अच्छे से पेंट करके यूज़ कर सकते हैं या फिर एज इट इज़ भी आप यूज़ कर सकते हैं। आप इन चीज़ों को कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो ये बहुत ही अच्छे जो है ऑर्गेनाइज़र होते हैं। तो फ्रेंड्स हम टिश्यू पेपर यूज़ करते हैं और टिश्यू पेपर यूज़ करने के लिए हम इस टाइप के जो टिश्यू होल्डर हैं उन्हीं का यूज़ करते हैं, या फिर इस टाइप के जो टिश्यू होल्डर जो मार्केट में भी अवेलेबल है वो भी कुछ इतने ही बड़े साइज़ के रहते हैं। लेकिन मुझे मेरे किचन में इतना बड़ा साइज़ नहीं चाहिए था क्योंकि ये बहुत ज़्यादा स्पेस लेता है, तो मुझे ये नहीं अच्छा लगा। तो मैंने इसका एक ऑल्टरनेट निकाला है। तो मेरे पास ये जैसे हर्सी की जो है एक बोतल खाली हुई थी, या कोई भी इस टाइप की जो बोतल आपके पास खाली हो जाती है जिसकी हाइट थोड़ी सी ज़्यादा हो, जिसके अंदर की आपके जो टिश्यू है वो अच्छे से आ जाए, तो ये मुझे बिल्कुल परफेक्ट लगी। इसकी हाइट थोड़ी ज़्यादा है तो मैंने क्या किया, अपने टिश्यू निकाल करके और जस्ट जैसे निकाला उसको एज इट इज़ इसके अंदर डाल दिया। तो यहाँ पे ये इतना स्पेस लेने की बजाय इतने से स्पेस में मेरे जो टिश्यू है वो आ गए और मैं इनको जो है ईजिली जो है यूज़ भी कर सकती हूँ, कोई प्रॉब्लम नहीं होती है इनको यूज़ करने के लिए। तो अगर आप स्पेस चाहते हैं किचन में तो इसको रिमूव करके आप इस तरह के जो बॉटल्स है ना उनका यूज़ कर सकते हैं। तो है ना परफेक्ट <laughs> बिल्कुल स्पेस को सेव करने के लिए and zero cost organiser. Kitchen में एक और चीज़ को मैनेज करना बहुत डिफिकल्ट होता है, वो है हमारे डिफरेंट टाइप की लिड्स लिड्स को <laughs> एक्चुअली। तो हमारे जो ये लिड है ये इधर उधर पड़ी रहती हैं और इनको जब हम ढूंढते हैं, जब यूज़ करते हैं, फिर हम इनको ढूंढते हैं कि इनको कहाँ पर किसके लिड कहाँ है, तो बहुत सारा टाइम वेस्ट होता है। तो इसके लिए एक बहुत ही अच्छा ऑर्गेनाइज़र है जो कि है मेरा इस टाइप का। इसके अंदर बिस्किट वगैरह आते हैं, कुकीज़ आती हैं, वो सबके घर में I am sure hundred percent के सबके घर में इस टाइप के होंगे ही, और हम इनको बिना सोचे समझे फेंक देते हैं। लेकिन ऐसा ना करें, प्लास्टिक को जितना हो सके उतना रीयूज़ करें, क्योंकि इन चीज़ों को हम ख़त्म तो नहीं कर सकते हैं, लेकिन जब ये आ ही गई है घर में तो उनका जितना ज़्यादा हो सके मल्टीपल यूज़ करें। तो ये जैसे ये मेरे जो है इसमें बिस्किट आए थे तो मैं इसके अंदर क्या करती हूँ, अपने जितने भी मेरे लिड होती है ना सबको मैं इसके अंदर Organize करके रखती हूँ। तो मेरे को हर टाइप की जो भी लिड होती है या जितने भी मेरे पास जो बॉक्सेज है, टिफ़िन बॉक्स है या जो भी है, उन सब की लिड मुझे यहाँ पे मिल जाती है। और इस छोटे से बॉक्स में आपकी बहुत सारी जो है ना लिड आ जाएंगी। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छा खासा स्पेस भी बचा हुआ है और मेरे सारे जो डिब्बे हैं, मेरे बॉक्स हैं, उन सब की लिड भी यहाँ पर है। तो छोटे से एक बॉक्स के अंदर बहुत सारी जो है आप इनको Organize करके रख सकते हैं और टाइम को सेव कर सकते हैं। जब आपको सुबह ज़रूरत पड़ेगी टिफ़िन को पैक करने के लिए तो सारे लिड आपको एक साथ एक ही जगह पर मिल जाएंगी। तो फ्रेंड्स इसमें आए थे मेरे बिस्किट जो कि फिनिश हो चुके हैं और इसको मैंने यूज़ किया है अपनी ग्रोसरी को स्टोर करने के लिए। तो किसी भी चीज़ को एक बार जब आप फेंकते हैं तो उससे पहले उसका जो है उसको देख ले कि आप उसको कहाँ पर रीयूज़ कर सकते हैं। तो ये मुझे काफ़ी अच्छा जो है ऑर्गेनाइज़र लगा था। तो इसमें जैसे बिस्किट आए थे मैंने बताया, वो जब फिनिश हो गए तो इसके अंदर मैंने जो है अपनी ग्रोसरी के जो ओपन पैकेट थे ना उनको रख दिया और ये बहुत ही अच्छे से जो इसमें है Organize हो गए हैं। आप इनमें चाहें तो अपने जो मसाले के पाउचेज वगैरह हैं उनको भी स्टोर करके रख सकते हैं। काफ़ी अच्छा बड़ा ये ऑर्गेनाइज़र है, तो इसमें अच्छे से बहुत सारा जो सामान है आपका ग्रोसरी का वो आ जाएगा और कम स्पेस में आपका जो है इतनी से सारी चीज़ों को आप जो है Organize कर सकते हो। अगर यहीं पे आप कोई ऐसा ऑर्गेनाइज़र ऑनलाइन बाय करते हो, मार्केट से भी लेके आते हो कोई प्लास्टिक की बास्केट वगैरह, तो वो कॉस्टली पड़ती है, लेकिन इसमें आपके जो है सारे मसाले वगैरह हैं अच्छे से जो है स्टोर हो जाते हैं। तो कोई भी किसी भी टाइप का जो आपका किसी भी टाइप का ऑर्गेनाइज़र जो आता है जिसमें चीज़ें आपकी आती हैं उनको एक बार ज़रूर से देखें कि आप उसको कैसे रीयूज़ कर सकते हैं। फ्रेंड्स ऑयल जो डिस्पेंसर होते हैं हमारे वो काफ़ी कॉस्टली आते हैं और वो इतना ज़्यादा इफेक्टिव भी नहीं रहते क्योंकि उनमें से ऑयल वगैरह गिरता रहता है। तो यहाँ पे मेरा सजेशन है कि आपके घर में ऐसी बोटल्स मिली जाती हैं आपके जैसे केचप वगैरह की जो बोतल होती है ना, सॉसेस वगैरह की, उन बोटल्स को फेंके ना, उनका आप ऑयल डिस्पेंसर बहुत अच्छे से बना सकते हैं। तो जैसे कि इस तरह की जो बोतल होती है आप उनको लें और ये सिर्फ एक नोज़ल आती है, ये आपको ऑनलाइन मिल जाएगी ईजिली, कुछ I think two hundred में दो आ जाती है, ऐसा कुछ इसका रेट था। और उसके ऊपर एक कैप भी आती है, ये ओपन नहीं रहता, इसके ऊपर कैप आती है इसको सिक्योर करने के लिए। तो सिर्फ आप इसको बाय करना है, सिर्फ ये आपको बोतल बाय नहीं करना, क्योंकि अगर बोतल आप बाय करोगे तो वो सेवन हंड्रेड थाउजेंड की रेंज में कुछ ऐसा ही होते हैं अच्छे वाले। लेकिन आप इसको मैं अराउंड अगर मैं आपको बताऊं तो एक साल से मुझे ज़्यादा ही हो गया इसको यूज़ करते हुए। ये एज it is रहती हैं बोटल्स और सिर्फ मैंने ये वाला मंगवाया था और मेरा बहुत ही अच्छा जो ऑयल डिस्पेंसर है वो बन गया है। तो इस टाइप की बोटल्स को फेंके ना, उसको आप घर पे ही विदाउट एनी कॉस्ट जो है एक अच्छा सा ऑयल डिस्पेंसर बना सकते हैं। मुझे प्लेन यूज़ करना ही अच्छा लगता है। अगर आपके पास टाइम है और आपको अच्छे से आता है पेंट वगैरह करना तो आप इसको अच्छे से जो है पेंट करके और उस पर पिक्चर वगैरह लगा करके आप अपने मर्जी से कैसा भी इसको बना सकते हैं। बट मुझे प्लेन ही अच्छा लगता है तो मैंने इसको प्लेन रखा हुआ है। जस्ट मैंने 200 में दो कैप ली थी और मेरा एक अच्छा सा ऑयल डिस्पेंसर जो है बन के रेडी हो गया है।
तो फ्रेंड्स, उम्मीद करती हूँ कि आज की वीडियो आप लोगों को यूज़फुल लगी होगी। आप लोगों के कमेंट का वेट रहेगा। चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन को हिट कर दीजिएगा। नेक्स्ट वीडियो में मिलूंगी, तब तक के लिए बाय बाय।